दोस्तों, स्वागत है आपका upsc adda247 पे। देखिए, रिसेंटली काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमारे पास में आई है canada से। canada में अभी कुछ दिनों बाद ही जो खालिस्तानी referendum है वो होने जा रहा है और इसी को लेकर भारत सरकार ने आपत्ति जताई है और canada की सरकार को कड़ा संदेश भी दिया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इस तरह की न्यूज़ हमारे सामने आ रही है। India raises concern over Khalistani referendum with Canada. और ये इतना सीरियस इशू है कि इससे भारत और canada के बीच में जो जियोपॉलिटिकल रिलेशन है उनके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव जो है वो पड़ सकता है। तो हम इसको समझेंगे काफ़ी डिटेल में, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर याद दिला दूं, 10 अक्टूबर से हाल ही में एक्सक्लूसिव बैच जो है यूपीएससी के लिए वो लॉन्च हुआ है। कंप्लीटली लाइव फाउंडेशन बैच है जिसमें आपको pre plus mains plus C SAT तीनों की तैयारी करवाई जाएगी। ये 900 घंटे का लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस इसमें आपको मिलेगी और वन टू वन मेंटरशिप है विद आईएएस ऑफिसर्स जो आपको समय समय पर गाइड करेंगे, मोटिवेट करेंगे और आपकी पूरी पूरी हेल्प वो करेंगे 24/7, जिससे आप अपनी तैयारी में मोटिवेट रह सकें। उसके साथ साथ देखिए इसमें बहुत अच्छी अच्छी फैसिलिटीज़ हैं। इवन सी सेट का जो बैच है वो आपको फ्री में इसी बैच के अंदर मिल जाएगा। तो आप सीरियस होकर यदि यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इस बैच में एनरोल होना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पर जो डिस्काउंट कोड है वो है Y five seven two. Y five seven two code लगाने के बाद जो प्राइस आएगी वो बहुत कम प्राइस होगी जिसमें आप इस बैच को परचेज कर सकते हैं। उसके साथ साथ यदि आप स्टेट पीसीएस को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं तो फिर आप चाहे राजस्थान से बिलोंग करें, हिमाचल से बिलोंग करें, हरियाणा से बिलोंग करें, बिहार से बिलोंग करें, एमपी से बिलोंग करें या फिर यूपी से बिलोंग करें, सभी के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्सेज जो है अवेलेबल हैं। आप यहाँ पर ये प्राइस पे बिल्कुल भी ना करें। आप जो प्राइस पे करें वो Y five seven two code लगाने के बाद में जो डिस्काउंटेड प्राइस है उसको पे करने के बाद आप इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं जिस भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो। ओके, देखिए इंडिया ने हाल ही में 6 नवंबर को canada में जो प्रतिबंधित आतंकी संगठन है भारत की तरफ से, जिसका नाम है सिख फॉर जस्टिस, उसके द्वारा खालिस्तानी जनमत संग्रह कराए जाने पर कड़ी आपत्ति जो है वो जताई है। यहाँ पर भारतीय विदेश मंत्रालय ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात पर काफ़ी गौर बतलाया कि ये जो चिंता है खालिस्तानी जनमत संग्रह की, ये इतनी खतरनाक है कि इससे भारत और canada के बीच में जो जियोपॉलिटिकल रिलेशन है उनके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव जो है वो पड़ सकता है। और इसीलिए जो M E A, ministry of external affairs के जो स्पोक पर्सन है अरिंदम बागची, ये इन्होंने अपने स्टेटमेंट में ये बात भी मेंशन करी है कि इंडिया जो है बार-बार जो canada गवर्नमेंट है इसके ऊपर जो प्रेशर है वो बनाई जा रही है ताकि ये जो खालिस्तानी referendum है ये किसी भी तरह से रोका जा सके। और हाल ही में canada में भारतीय उच्चायोग ने सिखों द्वारा न्याय के लिए आयोजित किए जाने वाले इस जनमत संग्रह के संबंध में canada के विदेश मंत्रालय को भी चिट्ठी लिखी है। और आप ये मान सकते हैं कि पॉलिटिकली रूप से जितना प्रेशर इंडिया अभी प्रेजेंट टाइम पे canada पे बना रहा है, वो एक काफ़ी ज़्यादा सीरियस न्यूज़ है, क्योंकि खालिस्तानी referendum का मतलब ये है कि पब्लिकली अब यहाँ पर चांस दिया जाएगा कि जो व्यक्ति khalistan को सपोर्ट करते हैं वो khalistan को वोट दें, और जो व्यक्ति khalistan को सपोर्ट नहीं करते हैं वो यहाँ पर अलग जो कैटेगरी है उसमें डाल दिए जाएंगे, और इनके ऊपर ही हेट क्राइम्स होते हैं। और रिसेंटली आपने देखा भी होगा कि अरिंदम बागची ने जो स्टेटमेंट दिया है वो इसी तरह का है कि ये जो जनमत संग्रह करवाया जा रहा है इसकी वजह से Canada के अंदर एंटी इंडिया जो एलिमेंट्स हैं इनकी छटनी की जा रही है। मतलब प्रो और एंटी इंडियंस जो है वो अब डिवाइड हो जाएंगे इस खालिस्तानी referendum की वजह से। इसीलिए इंडिया जो है इसका पूरा पूरा विरोध जो है वो कर रहा है। और इससे पहले मैं आपको ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, 18 सितंबर को भी ऐसा ही एक खालिस्तानी referendum जो है वो करवाया गया था। उस समय भी इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा चेतावनी दी थी Canada गवर्नमेंट को कि इसको रोका जाए, और जब नहीं रोका गया तब इंडियन गवर्नमेंट ने जो एक तरीके से एडवाइजरी है वो इंडियंस के लिए जारी की थी Canada के अंदर, क्योंकि जो हेट क्राइम्स बढ़ रहे हैं भारत में, भारत के लोगों के ऊपर जो Canada में, वो काफ़ी ज़्यादा एक सीरियस इशू बने हुए हैं। और बार बार लगातार आप शायद इस तरह की न्यूज़ देखते भी होंगे कि किसी हिंदू कम्युनिटी के ऊपर किस तरह से जो अटैक है वो किया जाता है, या फिर आप ये मान सकते हैं कि जो इंडियन स्टैचू है, मोमेंटम है, या इंडियन टेम्पल्स हैं, इनको किस तरीके से वेंडलाइज जो है वो Canada में किया जा रहा है। तो एक तो टॉपिक ये है, इसके ऊपर से ये जो खालिस्तानी referendum है, तो यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा सीरियस है अभी प्रेजेंट टाइम पे जो Canada में चल रहा है उसको लेकर, इसीलिए यहाँ पर Canada गवर्नमेंट को चेतावनी जो है फिर से जारी की गई है। और 2018 के अंदर ऐसा ही एक referendum पहले भी करवाया गया था, उसके बाद भी इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत प्रेशर बनाया Canada सरकार के ऊपर, तब जाकर ये जो खालिस्तानी जनमत संग्रह है उसे रोका गया था। और वैसे भी देखिए यहाँ पर इंडियन और Canada के जो रिलेशन हैं रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए भी हैं, इसलिए अगर इस तरीके के इंसिडेंट होंगे तो जियोपॉलिटिकली दोनों देशों के बीच में संबंध जो है वो ख़राब हो सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं। इसलिए यहाँ पर दोनों देशों को अपडेट रहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ ही देखिए यहाँ पर दोस्तों बात यह है कि जो हिंदू कम्युनिटी है इसको काफ़ी ज़्यादा परेशान किया जाता है Canada में, जो एंटी इंडिया एलिमेंट्स है उनके द्वारा। और एंटी इंडिया एलिमेंट्स जो है वही इज इक्वल टू है खालिस्तानी, मतलब khalistan को सपोर्ट करने वाले जो लोग हैं वो। और लॉ मेकर्स जो है वो उसे हेट क्राइम्स बोलते हैं। हेट क्राइम्स का मतलब ये है कि एक कम्युनिटी को लेकर आपके मन में जो हेट है उसका आप रूप दे क्राइम का, और ये एक पब्लिकली क्राइम होता है। कई बार कुछ व्यक्तियों के ऊपर गोलियां बरसाई जाती है, कई बार जो हिंदू कम्युनिटी के जो टेम्पल्स हैं इनको वेंडलाइज किया जाता है। और साथ साथ जो स्टैचू है, रिसेंटली आपने देखा भी होगा गांधी जी का जो स्टैचू है उसको तोड़ा गया था और रेपिस्ट जो है उसके नीचे लिख दिया गया था Canada के अंदर। ये न्यूज़ भी Canada से ही आई थी। और ऐसा एक और देश है जहाँ पर ऐसी न्यूज़ हमारे सामने आई है रिसेंटली, और वो है यूनाइटेड किंगडम।
यूनाइटेड किंगडम में भी इसी तरह के इंसिडेंट जो है वो हिंदू कम्युनिटी को लेकर हो रहे हैं। अब देखिए, अगर ये खालिस्तानी referendum हो जाता है तो उसके बाद भारतीय कम्युनिटी के ऊपर और भी ज़्यादा अत्याचार जो है वो हो सकते हैं, इसलिए भारत सरकार जो है इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। इवन आप मानेंगे नहीं, लेकिन यहाँ पर भारत सरकार जो है वो इतना प्रेशर बना रही है कि चिट्ठियाँ लिख लिख कर जो ओटावा एम्बेसी है वो भर चुकी है। इसलिए Canada सरकार को अब जागना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ ही देखिए, अभी आपने देखा भी होगा कि जो भगवत गीता पार्क है उसका जो सिंबल है उसको वेंडलाइज किया गया था, उसके अंदर तोड़फोड़ की गई। बाद में ये न्यूज़ ये भी आई थी Canada सरकार इससे डिनाई करती है, लेकिन आप यहाँ पर देख भी सकते हैं स्वामी नारायण जो टेम्पल है Canada में, इसके ऊपर भी एंटी इंडिया जो एलिमेंट्स है Canada के अंदर जो एक्टिव हैं, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा तोड़फोड़ जो है वो मचाई थी। तो इस तरह की न्यूज़ शायद आप देख भी पा रहे होंगे। और इंडिया के लिए काफ़ी बुरी खबर जो आई थी वो आई थी अभी रिसेंटली इंटरपोल से, क्योंकि इंडिया की एक रिक्वेस्ट भेजी गई थी इंटरपोल में जो खालिस्तानी लीडर है गुरपवंत सिंह पन्नू, उनके खिलाफ, लेकिन यहाँ पर इंटरपोल ने उस रिक्वेस्ट को रिफ्यूज़ कर दिया। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, ये जो गुरपवंत सिंह पन्नू जो हैं वह सिख फॉर जस्टिस जो ग्रुप है, जो भारत के लिए as a terrorist group Bharat इसे ट्रीट करता है, उसके हेड हैं। और इसी व्यक्ति के लिए जो रिक्वेस्ट है वो इंटरपोल में भेजी गई थी, लेकिन यहाँ पर इंटरपोल की तरफ से भारत के लिए काफ़ी सैड न्यूज़ जो है वो आई थी। अब देखिए, इंडिया जो है इसका पूरा पूरा विरोध करता आया है, आगे भी करेगा और 6 नवंबर को ये जनमत संग्रह होना है। अब इस बार काफ़ी बड़े स्केल के ऊपर ये जनमत संग्रह करवाया जाएगा, इसलिए इंडिया इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। और शायद कोई ना कोई एडवाइजरी अभी रिसेंटली और भी शायद जारी हो सकती है भारत सरकार की तरफ से, जो भी इंडियंस Canada के अंदर रह रहे हैं उनके लिए, अगर ये referendum होता है तो। ओके, तो खैर ये था इस वीडियो में, आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।